Maldives की संसद में जमकर मारपीट हुई।
लड़ाई झगड़ा हुआ, मारपीट हुई, हंगामा हुआ।
मुइज्जू Maldives के राष्ट्रपति हैं और भारत विरोधी एजेंडा चलाते हैं।
मुइज्जू साहब के भी सुनाए दो चार धौल पड़ गए।
Maldives की संसद में इनके सांसदों की विपक्षी सांसदों ने धुलाई कर दी।
वो सारा का सारा रिकॉर्ड होके आप ट्विटर पर देख सकते हैं, सोशल मीडिया पे देख सकते हैं, वो सब जगह वायरल हो रहा है।
अंदर एक दूसरे को मतलब सोचिए बाल पकड़ रहे हैं, थप्पड़ मार रहे हैं, लात घूसे चल रही हैं, धक्के मार रहे हैं, पीपनी बजा रहे हैं, पार्लियामेंट ना हो गई अखाड़ा हो गई।
ऑपोजिशन पार्टीज खड़ी हो गई किसके खिलाफ? वो खड़ी हो गई हैं मोहम्मद मुइजू के खिलाफ, जो कि उनका राष्ट्रपति है, और वो उनसे कह रही है मोहम्मद मुइजू से कि भाई तुम पागल हो।
आप इस सिनेरियो को कैसे ड्रॉ करेंगे? इंडिया के साथ नॉर्मलाइजेशन ना होना जो है वो पॉलिटिकल पार्टीज भी नहीं नहीं मान रही, स्टैब्लिशमेंट भी टफ लाइन ले रही है। How do you see this situation sir?
तो माले के मेयर के चुनाव में मुइज्जू की पार्टी बुरी तरह से हारी।
तो हम लोग ये बेसिक चीज़ों को कंट्रोल नहीं कर पा रहे, तो हमने जो है वो जम्मू कश्मीर क्या लेना है।
Maldives में कू पहले भी हो चुके हैं और ये कोई हैरानी की बात नहीं होगी कि मुइजू को उठा के फेंक दें लोग।
बुरी तरह से हारी अपने चुनाव के डेढ़ महीने के बाद ही। तो ये भी एक रिकॉर्ड कायम कर लिया मुइज्जू ने कि इतनी जल्दी कितने अनपॉपुलर हो गया, वो भी उसने रिकॉर्ड कायम कर लिया। जिनके चार जो कैबिनेट मंत्री हैं वो अप्रूव नहीं हुए और उस प्रोसेस में जो लड़ाई झगड़ा हुआ, मारपीट हुई, हंगामा हुआ, मुइज्जू साहब के भी सुनाए दो चार धौल पड़ गए, वो सारा का सारा रिकॉर्ड होके आप ट्विटर पर देख सकते हैं, सोशल मीडिया पे देख सकते हैं, वो सब जगह वायरल हो रहा है। अब आप ये बताइए कि अब इनकी क्या स्थिति है। अभी अभी इलेक्शन हुए थे, कहाँ के? माली के मेयर के। और ये जो मुइज्जू साहब हैं ये प्रेसिडेंट बनने के पहले माली के मेयर ही थे, माले के मेयर थे। तो माले के मेयर के चुनाव में मुइज्जू की पार्टी बुरी तरह से हारी, बुरी तरह से हारी अपने चुनाव के डेढ़ महीने के बाद ही। तो ये भी एक रिकॉर्ड कायम कर लिया मुइज्जू ने कि इतनी जल्दी कितने अनपॉपुलर हो गया, वो भी उसने रिकॉर्ड कायम कर लिया। उसने चीन के रिसर्च एयरक्राफ्ट को वहां डॉक करने की इजाजत दे दी। अब भारत तो कुछ और कर नहीं रहा है, भारत तो यही कर रहा है कि उसने अब राइस एक्सपोर्ट पर बैन लगा दिया है। जो सस्ती दवाएं होती थी उनके जो है <clears throat> shipments को उसने जो अब चेक करना आरंभ कर दिया है। चेकिंग में आपको पता है टाइम लगता है। जो उनके बड़े आसानी से वीज़ा मिल जाया करते थे, मेडिकल वीज़ा, उनके ऊपर थोड़ी सी दिक्कत आ गई है। और भी जो सामान यहाँ से बहुत आसानी से जाता था वो तो दिक्कत है ही। टूरिस्ट तो 90% ड्रॉप हो ही गया है। तो आप सोच सकते हैं कि एक जो इकोनॉमी जो पूरी तरह से टूरिस्ट पर आधारित थी और लगभग 25% जो टूरिस्ट था वो भारत से जा रहा था, उसमें 90% कमी आ जाए, 20% टूरिस्ट एक साथ कम हो जाए तो क्या स्थिति होगी एक छोटी सी पिडली सी इकोनॉमी की, छह बिलियन सात बिलियन डॉलर की टोटल इकोनॉमी की क्या स्थिति होगी। लेकिन असली खलीफा तो चीन है ना। तो भाई चीन, तुमने एक पिद्दी से मुज्जू को थोड़ा सा बीजिंग में बुला के चाय नाश्ता करा दिया और उसके थोड़ी सी नीचे से हवा भर दी, हवा भर दी, तो अब हवा भर के वो गुब्बारा हो गया। लेकिन गुब्बारा होके जब यहाँ पहुंचा है वापस मुज्जू, तब आप उसकी हालत देखिए। सबसे पहले तो उसकी पार्लियामेंट में ही मेजोरिटी खत्म हो गई, लोगों ने प्रदर्शन शुरू कर दिए और लोगों का ये कहना है कि ये मुज्जू की जो सरकार है ये दो चार महीने से ज्यादा वैसे भी नहीं चल।
तरीके से मुइजू को यहां पे उसकी ऑपोजिशन पार्टी कॉर्नर कर रही है और चीन जो है उसको बूस्ट अप कर रहा है। लेकिन हाल फिलहाल में इंडियन नेवी के जो चीफ हैं एडमिरल आर हरि कुमार, उनका एक स्टेटमेंट आया है। और उनका क्या स्टेटमेंट है? एडमिरल आर हरि कुमार सर का यह स्टेटमेंट है कि हमें कोई आदेश नहीं मिला Maldives से पीछे हटने का। मैंने आपको बताया था ना, 15 मार्च डेडलाइन दी है इसने। मोहम्मद मुइजू है प्रेसिडेंट ऑफ Maldives, उसने 15 मार्च की डेडलाइन दी है कि सारे भारतीय फौजी वहां से निकल जाएं। लेकिन, लेकिन भारत के नेवी चीफ हैं एडमिरल आर हरि कुमार, वो कहते हैं कि हमें पता ही नहीं इसके बारे में, हमारी सरकार जब बोलेगी हम तब हिलेंगे, तब तक हमारे बंदे वहीं पे हैं। तकरीबन 77 से लेकर 80 ट्रूप्स हमारे हैं, 2 हेलीकॉप्टर एक डॉर्नियर है, that's all. ज्यादा बड़ी फोर्स नहीं है, बहुत छोटी फोर्स है, लेकिन वो वहां पे प्रेजेंट है, जिसके बेसिस पे उसने पूरा अपना इलेक्शन लड़ा। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूं क्या हो रहा है यहां पे। भारत Maldives इतनी आसानी से नहीं छोड़ेगा। आप लोगों एज अ कॉमन सिटीजन आपको गुस्सा आएगा, मुझे भी आया। मैंने बोला यार Maldives इतना हल्ला कर रहा है, भाड़ में जाओ, नहीं जाते वहां पे। लेकिन जियोपॉलिटिक्स ऐसे नहीं होती। अगर भारत ये कह देगा ना कि भाड़ में जाए Maldives, हम वहां से निकल जाते हैं, चीन आके बैठ जाएगा। भाई इसमें गुस्सा नहीं होना, इसमें गुस्सा नहीं होना। जैसे चीन का प्यादा फिट है वैसे भारत के भी प्यादे फिट होंगे। I am very sure वहां पे भारत के भी प्यादे फिट होंगे। अगर चीन ने किसी को चटनी चटाई है तो भारत ने भी किसी ना किसी को, आप समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूं, भारत ने भी किसी न किसी को चटनी चटाई होगी। और बॉस इसीलिए Maldives में लड़ाई हो रही है, एक पक्ष भारत का है और एक पक्ष चीन का है। चीन का जो पक्ष है वो हेड कर रहे हैं मोहम्मद मुइजू, जो चाइना के गाने गाते हैं, और दो तीन अलग पॉलिटिकल पार्टियां जो ऑपोजिशन में हैं वो गाना गाती हैं भारत का, और वो कन्विंस्ड हैं कि Maldives का फ्यूचर भारत के साथ मिला हुआ है। यहां पे बहुत ज्यादा प्रेशर है मोहम्मद मुइजू पे, जो कि प्रेसिडेंट है Maldives का, और इसलिए जब उन्होंने ट्वीट करा, देखिए भाई का ट्वीट देखिए, भारत के साथ बहुत पुरानी दोस्ती है, उसका हवाला ये दे रहे हैं। आप नॉर्मल ट्वीट भी कर सकते थे कि I wish the people of India very happy Republic Day, कहानी खत्म। ना ना ना, उसने बहुत बड़ा गेम खेला यहां पे मोहम्मद मुइजू ने। अब मोहम्मद, आप घर पे रोटी खाते हैं, हम लोगों की आदत है कि रोटी पे कभी होता है कि सूखी रोटी कोई नहीं खा पाते, कहता है रोटी पे थोड़ा सा घी लगा लेते हैं, होता है ना आम घरों पे कि कोई देसी घी लगा लेता है। मुइजू चालाक है, ये रोटी के दोनों तरफ घी लगाना चाहता है। एक तरफ इंडिया का घी लगाना चाहता है, दूसरी तरफ दोस्तों ये चीन का घी लगाना चाहता है। ये बन रहा है स्मार्ट। अब इसने इंडिया को एक मैसेज दे दिया ट्वीट करके सबके सामने कि भाई हमारी जो बहुत पुरानी दोस्ती है, बहुत, क्योंकि उसको लग रहा है कि यहां पे Maldives में उसकी सरकार गिरने वाली है। आप उसकी प्रॉब्लम समझिए, उसने चीन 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 इतना कर दिया कि अब उसको लग रहा है कि इसका एक पुशबैक आ रहा है Maldives से। जो मेरे पॉलिटिशियंस हैं, जो मेरे साथ वाले हैं, वो भी हल्के हल्के मुझसे अलग हो रहे हैं, और जो मेरे ऑपोजिशन वाले हैं वो तो थे ही ऑपोजिशन में, आज भी ऑपोजिशन में, वो भी मुझे धक्का दे रहे हैं। ऐसा ना हो इस मामले में मैं ही निपट जाऊं। उसको यह भी है कि भारत जो ऑपोजिशन कर रही है इसके खिलाफ कार्रवाई, उसको कहीं ना कहीं लग रहा है कि भारत करवा रहा है। मैं आपको सच बात बताता हूं, उसको ऐसा लग रहा है कि भारत करवा रहा है, रा की साजिश, इसको भी रा की साजिश की बीमारी है कि रा की साजिश हो ना हो, और इसलिए ये लोग मुझे वापस धक्का दे रहे हैं और सड़कों पे लोग आने वाले हैं किसी भी वक्त। मार पड़ी है Maldives को दोस्तों, Maldives को गजब मार पड़ी है।
लेकिन हमें आज़ाद कश्मीर का जो है ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि वो बेचारे जो है एक ख़ुद को बेघर करके हमारी तरफ आए हैं। अब देखें, आप बात कर रही थी गिलगित बल्तिस्तान की, तो वो जो है कल लिबर्टी चौक में शायद आ रहे हैं, वो धरना कर रहे हैं, ब्लॉकिंग कर रहे हैं वो, और वो जो है ना पाकिस्तान की हुकूमत के ख़िलाफ़ या पाकिस्तान की आर्मी के ख़िलाफ़ बातें कर रहे हैं। कल आके उनका जो धरना होगा, पता नहीं वो कितने दिन बैठेंगे, उनके क्या क्या मुतालबे होंगे। मुतालबे उनके कुछ बड़े नहीं हैं और उनका मुतालबा वही है जो एक आम इंसान का है, एक पाकिस्तानी शहरी का है। लेकिन अफसोस ये है कि यहाँ पर जो मुतालबे हैं वो हमारे कभी नहीं सुने गए। इकहत्तर में हुआ जो कुछ, वहाँ उनके मुतालबे थे, हमने उनके मुतालबे नहीं सुने, उनका हक नहीं दिया, हमने ये कह दिया अपना सर खाओ, हालांकि उनके साथ कितने बड़े ज़्यादती हुई है। अब आप देखें गिलगित के साथ हम लोग क्या कर रहे हैं, कश्मीर के साथ हम लोग क्या कर रहे हैं। अगर ये कश्मीर और गिलगित आप अपना मुतालबा कर रहे हैं अलहदा होने का, तो इसमें मेरा ख्याल है कि कोई गलत बात नहीं है। पाकिस्तान ने पांच सूबे तो ले लिए हैं, लेकिन इनको जोड़ना नहीं आया बदकिस्मती से।
अब आप बलोचिस्तान को देख लें भाई, बलोचिस्तान के इस वक्त क्या हालात है। महरंग बलोच जो लीड कर रही हैं बलोचिस्तान के प्रोटेस्ट को, कितने दिनों से वो ख़वातीन, बच्चे, बुजुर्ग, नौजवान इस्लामाबाद में प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करवा रहे हैं, अभी तक उनकी आवाज़ नहीं सुनेगी।